जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. AOC recruitment 2023 दोस्तों आप सबकी निकल के आई थी और सबका फिजिकल दोस्तों यहाँ पे कम्प्लीटली जो है कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आपका फिजिकल दोस्तों 10 से लेकर आपका 17 तक जो कि FIREMAN का चला था, उसके बाद में आपका 27 तक दोस्तों आपके यहाँ पे Tradesman का फिजिकल चला था। तो इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ पे जो है आ, जो है कितने स्टूडेंट जो है पेपर देने के लिए बैठेंगे, साथ में सेफ स्कोर क्या रहेगा, साथ में आपका जो है यहाँ पे आगे जो है आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए, सभी चीज़ें जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो एक भी अपडेट होती है दोस्तों सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर देते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सो गाइज आप सबके यहाँ पे aoc Fireman और Tradesman के फिजिकल कम्प्लीटली हो चुके होंगे और जिन कैंडिडेट का फिजिकल पास हुआ है उन कैंडिडेट के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट रहेगा। साथ में दोस्तों आप सबके जो है यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पे सवाल जो है डिस्कस करना है, बट आप उसको पहले मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारी वेबसाइट है study material A to Z dot in जो कि आपके सामने जो कि शो कर रहा है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे दोस्तों एक आपका आइकन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा aoc का। यहाँ पे मैंने दोस्तों सब कुछ जो है डिटेल डाल रखी है। डिटेल का मतलब यहाँ पे दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपका यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट है अब अब की बार वो आपका पीटी और फिजिकल था। उसके बाद यहाँ पे जो आपका नेक्स्ट जो प्रोसेस है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों जितने भी कैंडिडेट थे उनमें से 40% कैंडिडेट जिन कैंडिडेट का फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड आए थे, 60% कैंडिडेट आपके बाहर हो चुके हैं। मात्र 40% कैंडिडेट हैं जो आपके यहाँ पे आपके साथ एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपके सभी के जो है सवाल होंगे। यहाँ पे दोस्तों ये व्हाट्सअप नंबर है हमारे, व्हाट्सअप पे आप जो है यहाँ पे मैं अपडेट कर जो है आपके पास कोई अपडेट होती है या उसी के रिगार्डिंग, जैसे कोई एडमिट कार्ड वगैरह अगर आपका आता है तो आप हमें जो है शेयर कर सकते हैं। उसके साथ ही दोस्तों ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन जो पैटर्न्स है वो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो बोला गया था, मैंने यहाँ पे जो है उनको चेंज कर दिया है। जो क्वेश्चन पैटर्न था उसको जो है बिल्कुल मैंने चेंज किया था, क्योंकि पहले दोस्तों क्या होता था कि इंग्लिश आपका 50 का होता था, बट अब जो है आपका जीके और यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसी कारण दोस्तों आपका जो है यहाँ पे काफ़ी सारे कैंडिडेट का जो है यहाँ पे बेनिफिट बढ़ जाता है और उस कारण से जो है दोस्तों कैंडिडेट जो है यहाँ पे स्कोर भी अच्छा खासा करते हैं। उसके साथ ही यहाँ पे दोस्तों ये जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, अवेयरनेस है और आपका यहाँ पे उससे पहले दोस्तों आपको जो है मैंने पेपर प्रोवाइड करवा रखे हैं कि ये जो पेपर हैं वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आ, जितने भी पेपर जो आपके यहाँ पे प्रीवियसली पूछे गए थे वो पेपर यहाँ पे वेबसाइट पे डाल रखे हैं।
तो आप देख सकते हैं कि जय हिंद दोस्तों, यहाँ पे लिख रखा है AOC Secunderabad Fireman Tradesman सत्रह सौ तिरानवे पदों पे जो रिक्रूटमेंट है उसके क्वेश्चन पेपर इसी आधार पे आपका पेस का जो है पेपर बेस रहने वाला है। देखो यार, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अभी पेपर को जो है ज़रूर दोस्तों देख कर जाएँ, क्योंकि पेपर अगर आपको पता है तो आप जो है आसानी से जो है अच्छा स्कोर कर पाएंगे। पहली चीज़ दोस्तों, ये 40% जो कैंडिडेट है ना वो भाई यहाँ पे पीटी में भी अच्छे थे और आपके एग्जाम में भी अच्छे ही होंगे, है ना, क्योंकि उनकी तैयारी है दोस्तों, हर तरफ से जो है उन्होंने तैयारी की है, मेहनत की है, और मेहनत करने वालों का ही दोस्तों मैंने आपको पहले भी कहा था कि सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों आपका जो सवाल है कि मोस्टली जो आपका सेफ स्कोर कितना रहेगा वो यहाँ पे जो है डिस्कस करें। सबसे पहली चीज़ तो आपका दोस्तों डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, तो मोस्टली जो क्वेश्चंस यहाँ पे देखिए 50 क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके रीजनिंग से, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से दोस्तों अगर अच्छे खासे आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं तो आप अच्छे स्कोर यहाँ से ला सकते हो। यहाँ से आप दोस्तों लगभग 45 से आप जो है यहाँ पे 45 प्लस ही जो है आप यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हो क्वेश्चंस को, क्योंकि आपके पास टाइम काफ़ी ज़्यादा है और इस कारण से जो है यहाँ पे काम इतना कर सकते हो। रही बात जीके का, तो दोस्तों जीके के अंदर भी आपका अच्छा, क्योंकि इतना हार्ड जीके पूछा नहीं जाता है। आपका जो यहाँ पे स्टेटिक वाला जो पार्ट होता है उसमें से ज़्यादा क्वेश्चन जो है आपके यहाँ पे पूछे जाते हैं। बट आपका जो यहाँ पे साइंस है उसको भी आप जो है दोस्तों ऐसे में मत लेना, 10 या 12 क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ में अगर हम बात करते हैं दोस्तों इसका यहाँ पे आ, जैसे आपका जो है सवाल होगा कि इसके अंदर जो आपका करंट अफेयर्स है वो भी यहाँ पे जो है थोड़ा जो है आपको देखने को मिलेगा, तो वो भी आप जो है 6 मंथ का राउंड जो आप करके जाएं। इसके साथ ही दोस्तों वोकेबलरी वाला पार्ट अच्छा कर रहे हो तो ये आपके लिए बढ़िया है। और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यहाँ पर भी आप जो है अच्छे खासे दोस्तों नंबर खींच सकते हो, क्योंकि आपका हर टॉपिक से एक एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो ये एक जो है एक सबसे बड़ा जो है यहाँ पे जो है चैलेंज रहता है कैंडिडेट का, तो वो यहाँ पे है। उसके साथ ही यहाँ पे जो है टॉपिक जो है दिए गए हैं कि कौन से टॉपिक है, एक बार सभी टॉपिक को एक बार दोस्तों रीड आउट ज़रूर करें, जिससे जो आपका यहाँ पे रहे ना कोई दिक्कत है। तो ये तो हो गई बात दोस्तों। यहाँ पे आपका जो है देखो यार, अब की बार एडमिट कार्ड सबके नहीं आए और सबके आते तो आपको जो है कट ऑफ का भी जो है थोड़ा यहाँ पे, तो ये 10वीं बैच का पेपर आपका रहेगा। 150 में से आप दोस्तों कोशिश करें, क्योंकि यार अभी जो है आपका यहाँ पे aoc मटेरियल असिस्टेंट के अंदर एग्जाम कंडक्ट हो गए हैं। FIREMAN का थोड़ा कट ऑफ कम मान के चल सकते हैं दोस्तों, लेकिन Tradesman का कम कट ऑफ मत मान के चलना। और दोस्तों आपका जो है यही स्कोर रहना चाहिए। मैं ये कहूँ कि यूआर के जो बच्चे हैं उनका स्कोर दोस्तों 110 के राउंड आपका प्लस प्लस स्कोर करने की कोशिश करो। मैं ये नहीं कहता कि आप जो है भाई इतना ही रहेगा, बट इतना करने की कोशिश करो, क्योंकि यार एक सेफ जोन में आ जाओ, एक नौकरी मिल जाए, इसलिए बोल रहा हूँ। FIREMAN के बच्चे हैं 105 प्लस का दोस्तों यहाँ पे टारगेट रख के ही अपना जो है पेपर सोल्व करें और पेपर को जो है अच्छे से अटैम्प्ट करें।
ये इतना स्कोर जो है हो सकता है दोस्तों इससे थोड़ा कम भी कट ऑफ देखने को मिले, क्योंकि यार फिजिकल के अंदर जो यहाँ पे जो बड़े बड़े जो कैंडिडेट थे वो यहाँ से बाहर हो गए हैं और जो आपको कंपटीशन दे सकते थे ज़्यादातर। तो आप कोशिश करें कि यार कट ऑफ की बात करें तो लगभग आपका 90 से दोस्तों आपका 90 से 100 के बीच में कट ऑफ जो है जा सकता है FIREMAN का, और यही जो है 90 से 105 या 110 200 Tradesman का आपका कट ऑफ देखने को मिल सकता है। अब भाई इससे कम भी जो है कैंडिडेट बोलेंगे सर अभी जो है कैंडिडेट बाहर हो गए, तो भाई इससे ज़्यादा जो है अब ओबीसी के कैंडिडेट हैं थोड़ा बहुत कम कर लेना, एससी एसटी के जो कैंडिडेट हैं वो भी अपने अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत जो है कम करके जो है मान कर चल सकते हैं। मैंने यूआर की बात की है। अब बहुत सारे कैंडिडेट जो है मैं उसी बात को लेता हूँ कि जो है फिजिकल में तो कैंडिडेट बहुत ज़्यादा बाहर हो गए, तो बाहर हो गए, बट दोस्त यार इतने से कम जो है काम नहीं चलेगा, क्योंकि आप यहाँ पे देखोगे ना भाई, ये जो है ना पहले जो आपकी अदर जो यहाँ पे वैकेंसियाँ होती हैं उनमें यहाँ पे ये पचास नंबर का जो है ना आपका रीजनिंग वाला जो पार्ट है वो नहीं होता है, यानी वो पच्चीस का ही होता है। तो यहाँ आप जो है कैंडिडेट नंबर खींचेंगे, दबा के खींचेंगे नंबर, तो उस कान से दोस्तों यहाँ पे जो है कट ऑफ इतना तो जाने का पूरा पूरा चांस है। मटेरियल असिस्टेंट यार एक ग्रेजुएशन बेस का एग्ज़ाम था और पूरा उसका जो मेन फैक्टर था वो भी एग्ज़ाम था, लेकिन यहाँ पे यार कि फिजिकल भी आपका जो है मेन जो है एक भूमिका अदा की है, तो उस कारण से दोस्तों ये सारी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। तो देखो यार पेपर वगैरह देखो और अच्छे से जो है तैयारी करो, सभी को बेस्ट ऑफ लक। और एडमिट कार्ड और Exam Center के बारे में लेटेस्ट जल्दी जो है मैं एक वीडियो दोस्तों आपके लिए बना दूंगा, कैसे एडमिट कार्ड आएंगे, कैसे एडमिट कार्ड जो है आपका Exam Center क्या रहेगा, ये सब चीज़ें जो है मैं आपको लगातार अपडेट दे दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ यार वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।